Hey guys, welcome back to my channel. और आज हम बनाने जा रहे हैं एक स्पेशल सब्ज़ी जो होटल और रेस्टोरेंट में बनाई जाती है। आज पहली बार हम इसको घर पे ट्राई कर रहे हैं और बनाने के बाद फिर ऐसा लगा कि ये सब्ज़ी तो हमारी हमेशा के लिए फेवरेट होने वाली है, क्योंकि ये इतनी टेस्टी बनती है ना कि आप अगर एक बार बनाएँगे तो फिर बार बार इसको बनाएँगे और आपकी भी फेवरेट बन जाएगी। तो मैं बनाने जा रही हूँ आलू मटर मेथी की सब्ज़ी। इसके लिए मैंने एक छोटी सी भगोनी में ले लिया है सबसे पहले तो दो गिलास पानी और इसमें ताज़ा फ्रेश मटर डाले हैं एक कटोरी। आप चाहें फ्रोज़न डाल सकते हैं, लेकिन इस टाइम सर्दियों का टाइम चल रहा है तो मटर आराम से मिल रहे हैं। और एक कटोरी ले ली है मेथी इसके डंठल नहीं लेने हैं, पत्ते हैं और इसको मैंने बारीक काट लिया है। और आधा चम्मच डाल दिया मैंने इसमें नमक का और इसको मिला के और मीडियम आंच पर गैस पर चढ़ा देंगे और इस पर ढक्कन लगा देंगे। इसको धीरे धीरे इसमें पकने देंगे। अब इधर मैंने ले लिया है कढ़ाई और उसमें डालेंगे डेढ़ बड़ा चम्मच तेल का और गैस को चला देंगे और इसमें हम ग्रेवी तैयार करने के लिए सामान डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक चम्मच डाल दिया है जीरे का, दो तेज पत्ते डाले हैं, दो लाल मिर्च डाली है। उसके बाद डालेंगे इसमें पाँच सात कलियाँ डालेंगे इसमें लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे मैंने दो दो टुकड़ों में काट लिया है और एक लंबी हरी मिर्च डाली है जिसको मैंने चार टुकड़ों में काट लिया है और आठ दस डाल दिए हैं मैंने इसमें काजू। काजू से हमारी ग्रेवी ग्रेवी इतनी रिच बनेगी ना, इससे इसका टेस्ट ही कई गुना बढ़ जाएगा। और अब इसमें डाल दूँगी मैं एक बड़ा टमाटर लिया है जिसको मैंने मोटा मोटा काट लिया है और इसको मीडियम आंच पर थोड़ा सा पकाएँगे। इतना पकाएँगे कि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, इसको ज़्यादा ज़्यादा गलाना नहीं है। अगर आप ज़्यादा इसमें गलाते हैं तो फिर बाद में सब्ज़ी के टाइम में ये जल्दी सब्ज़ी बन जाएगी। तो इसको मैं थोड़ा इसको इसमें ज़्यादा ही गला लूँगी। ये देखिए गल गए हैं और अब इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में, ठंडा होने के लिए रख दूँगी। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी में आराम से इसको पेस्ट बना लेंगे। इधर हमारा जो मेथी और मटर हमने गैस पे चढ़ा रखा था पानी में, उसको भी चेक कर लेते हैं। उनको भी ज़्यादा नहीं पकाना है, इतना है कि मटर हमारे सॉफ्ट हो जाएं, ये देखना है। तो मैं चम्मच से इसको एक मटर को तोड़ के देख लूँगी तो ये आराम से टूट रहा है। तो हमारा ये भी बनकर तैयार तैयार हो गया है और गैस को बंद कर देते हैं। अब इसका पानी निकाल देंगे अगर आप एक बार इस तरीके से ये सब्ज़ी बनाएँगे ना तो आप यकीन नहीं मानेंगे, ये आपकी फेवरेट होने होने वाली है सब्ज़ी। इतनी टेस्टी बनती है। मेरी तो फेवरेट बन गई है भाई, हर प्रोग्राम में कोई भी मेहमान आए, मैं तो यही सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो मैंने इनका पानी निकाल लिया है। अगर आप उसमें सब्ज़ी में पानी डालना चाहें तो ये जो पानी निकला ये डाल सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा कड़वापन आना आएगा। लेकिन पानी नहीं डालेंगे तो जो हमने टमाटर और उसमें मेथी उबाली थी ना, उस पानी में ही सारा कड़वापन निकल गया है। आप बनाएँगे तो बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि ये मेथी डाली है इसमें। तो प्याज हमने डाल दिया है और इसको बिल्कुल ब्राउन भुनेंगे। जो बिल्कुल ये देखिए बिल्कुल ब्राउन कलर हो गया है। अब इसमें बाकी के मसाले डाल देते हैं। तो मैं दो चम्मच डाल रही हूँ इसमें धनिया पाउडर और आधे चम्मच इसमें लाल मिर्च का, क्योंकि मिर्च हम पहले ही डाल चुके हैं, और आधा चम्मच ही डाल रही हूँ इसमें नमक का, और एक चम्मच डाल दिए हल्दी। अब इनको मिला के और जो मिक्स में हमने ग्रेवी तैयार की थी अब वो डाल देते हैं। ये देखिए हमारी बहुत ही रिच ग्रेवी बनकर तैयार हुई है, इतनी टेस्टी सब्जी बनेगी ना ये। इसको सारे को निकाल कर इसमें थोड़ा सा पानी डालकर जो ये मिक्सी के जार में थोड़ा पेस्ट लगा हुआ है इसको भी निकाल के इसमें डाल देंगे। अब ये इसमें समय नहीं लगेगा क्योंकि ग्रेवी हमारी पहले से ही पकी हुई थी और मटर और मेथी को भी हमने पहले से ही पका लिया था, तो इसमें अब बिल्कुल भी टाइम नहीं रख लगने वाला। इस स्टेज पर अगर आप चाहते हैं कि आपकी ग्रेवी और पतली हो तो या तो आप वो पानी डाल दें, मेथी का जो पानी था मटर का वो नहीं डालना चाहते और और ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप एक काम करिए, एक एक कप इसमें दूध का डाल दीजिए, उससे भी हमारी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी। तो मैंने ये मटर और मेथी जो उबाल के रखे हुए थे ये इसमें डाल दिए हैं। और अब आती है बारी हमारी मलाई की। तो इसमें आप अगर घर पर आपके पास मलाई नहीं है तो आप क्रीम भी डाल सकते हैं। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक लीटर दूध में जो निकली हुई ताज़ा फ्रेश मलाई है, जो हमारी सब्जी की जान है। इससे हमारी सब्जी कितनी टेस्टी बनेगी ये तो आप बना के ही देखेंगे तभी पता चलेगा, क्योंकि मैं तो कितनी भी बता दूँ वो तो टेस्ट तो आप खुद बना के देखेंगे तभी पता चलेगा। इतनी टेस्टी सब्जी बनी है। तो इसमें सब कुछ पहले से ही पका हुआ है तो हमारी सब्जी बनकर लगभग तैयार हो गई है। अब अगर इसमें आप डालना चाहें हैं तो जो कसूरी मेथी है ना वो थोड़ी सी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाली क्योंकि मैंने इसमें मे, मेथी डाली है तो मेरे दिमाग में क्या था कि मेथी कड़वी होगी और कसूरी मेथी डालने से और ज़्यादा कड़वा हो जाएगा, मैंने नहीं डाला। और एक चम्मच इसमें डाल दिया है किंग किचन किंग मसाला, इससे सब्जी में खूब अच्छी खुशबू हो गई है। लेकिन बाद में खाने पर पता चला कि इसमें टेस्ट में बिल्कुल भी कड़वापन नहीं है। कसूरी मेथी आप आराम से डाल लीजिए। ये देखिए कितनी टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। अगर आपको मेरी ये methi mater malai ki sabji की रेसिपी पसंद आई हो तो कृपया करके मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए और अपना फीडबैक मुझे देते रहिए ताकि मुझे पता चले कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। देखिए कितनी अच्छी टेस्टी सब्ज़ी बनी है। इसमें हल्दी आप और भी कम डाल सकते हैं।